नमस्कार, Indiapost NEWS में आपका स्वागत है। देश में ऐसे कई नेता हैं जिनके पास करोड़ों अरबों की संपत्ति है। कई नेताओं पर यह आरोप भी लगता रहता है कि ये संपत्ति उन्होंने भ्रष्टाचार के जरिए बनाई है, लेकिन कुछ ऐसे नेता हैं जो अपनी ईमानदारी के लिए काफी सुर्खियों में रहते हैं। तो चलिए आज हम आपको बताते हैं कि देश में ऐसे कौन से मुख्यमंत्री थे जो सबसे अमीर हैं और कौन से ऐसे मुख्यमंत्री जो सबसे गरीब थे। तो चलिए जानते हैं सबसे अमीर और गरीब मुख्यमंत्री के बारे में।
हमारे देश के नेता अपनी ऐशो आराम की जिंदगी जीने के लिए भी जाने जाते हैं, जिसके चलते कई दफा जनता के बीच उन्हें नाराजगी भी झेलनी पड़ती है। ऐसे राजनेताओं के सामने हमारे देश के कुछ ऐसे मुख्यमंत्री हैं जो किसी मिसाल से कम नहीं हैं। राजनीतिक दलों पर निगाह रखने वाले संगठन एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स की ओर से जारी लिस्ट में कहा गया है कि लगातार पांच बार से सत्ता पर काबिज रहने वाले त्रिपुरा के मुख्यमंत्री manik sarkar के पास महज छब्बीस दशमलव आठ तीन लाख की संपत्ति है। manik sarkar के पास चौबीस दशमलव छह तीन लाख रुपए की अचल और दो दशमलव दो शून्य लाख की अचल संपत्ति है। manik sarkar देश सबसे गरीब मुख्यमंत्री थे। त्रिपुरा के मुख्यमंत्री रहते हुए manik sarkar के पास केवल तीन हजार नौ सौ तीस रुपए थे और उन्होंने आज तक कभी आयकर रिटर्न नहीं भरा है। मुख्यमंत्री द्वारा नामांकन पत्र के साथ दिए गए चुनावी हलफनामे से यह जानकारी प्राप्त हुई। वाम नेता अपना पूरा वेतन माकपा को दान देते हैं और उन्हें पार्टी से जीविका भत्ते के रूप में पाँच हजार रुपए मिलते हैं। हलफनामे में कहा गया कि उनहत्तर साल के नेता के पास एक हजार पाँच सौ बीस रुपए हैं, जबकि दो हजार चार सौ दस रुपए उनके बैंक खाते में हैं। उनकी कोई अन्य राशि बैंक में जमा नहीं है। उनके पास कोई कृषि योग्य या घर बनाने योग्य जमीन नहीं है। वह मुख्यमंत्री के आधिकारिक आवास में रहते हैं। मुख्यमंत्री की पत्नी पांचाली भट्टाचार्य सेवानिवृत्त केंद्र सरकार कर्मचारी हैं। उनके पास बीस हजार एक सौ चालीस रुपए नकद हैं, जबकि दो बैंक खातों में एक दो चार एक शून्य एक और छियासी हजार चार सौ तिहत्तर रुपए जमा हैं। अपनी इसी बेदाग छवि के कारण वे पिछले उन्नीस साल से सत्ता में रहे। manik sarkar को उन्नीस सौ अट्ठानवे में त्रिपुरा का मुख्यमंत्री बनाया गया था। दो हज़ार तेरह में वे चौथी बार सीएम बने। दो हज़ार तेरह में उनकी तरफ से एक हल्फनामा दायर किया गया था। उस हलफनामे के मुताबिक वे देश के सबसे गरीब सीएम हैं। manik sarkar सीएम पद का वेतन और मिलने वाले भत्ते भी पार्टी को दान में दे देते हैं। इतना ही नहीं, सीएम को गुजारा भत्ते के रूप में पार्टी पाँच हजार रुपये देती है। एक मध्यम वर्ग के परिवार में जन्मे manik sarkar के पिता अमूल्य सरकार एक दर्जी थे, जबकि उनकी माता अंजलि सरकार राज्य सरकार की कर्मचारी थीं।